हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तो आप सभी लोगों का मैं Manoj Kumar आपके अपने channel StudyIQ IAS Hindi पर स्वागत करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों का जो अपने सपने को लेकर के, अपने ड्रीम को लेकर के, अपने जो एक कहा जाए कि लक्ष्य तय किया है उसकी तरफ अच्छे से बढ़ रहे होंगे। दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं, जैसा कि हम लोगों ने yojna kurukshetra की सीरीज स्टार्ट की हुई है, आज उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे GST को लेकर के। इस बार की योजना का जो मुख्य विषय था, जनवरी की योजना है, और उस योजना का मुख्य विषय था कि भारत में व्यापार सुगमता को लेकर के, कि व्यापार की सुगमता यानी कि Ease_of_doing_business कैसे अच्छे तरीके से किया जा सकता है, उस मुद्दे पर यह पूरी केंद्रित है। इसमें देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया और जो नए छात्र जुड़ रहे हैं लगातार उनका मैसेज मेरे पास आ रहे हैं, उन सभी के लिए मैं बता दूं कि योजना और कुरुक्षेत्र दो ऐसी सरकारी आ, संस्था से निकली हुई मैगजीन हैं जिनसे सीधे सीधे प्रश्न आपके UPSC प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में पूछे जाते हैं। इसलिए बहुत सोच समझ करके हम लोगों ने प्लान बनाया था कि आप लोगों के लिए इसको हम चैप्टर वाइज जो सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं उन सभी को आपके साथ डिस्कस करें, ठीक है, ना कि केवल आपको मैटर या कंटेंट प्रोवाइड कराएं। हम चाहते हैं कि उसको आसान तरीके से आप लोगों को बताएं, समझाएं और आप उसका यूटिलाइज करें। जो हम लोग डिस्कस करते हैं उसको अगर आप चाहें तो जो पीडीएफ है आराम से उसको सेव कर सकते हैं, उसके अपने नोट्स बना सकते हैं। बहुत सारी चीजें गहराई के साथ आपकी तैयार हो सकती हैं उसमें। तो इसको अपने एक इंपॉर्टेंट एग्जाम के पार्ट के तौर पर इसको जरूर देखिएगा। तो सभी लोग जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लीजिए। सबसे पहले क्या कहूं मैं, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, पुनः बहुत स्वागत है। तो चलिए, आज हम बात कर रहे हैं GST और Ease_of_doing_business वाले टॉपिक से रिलेटेड। आज का टॉपिक है कि GST and Ease_of_doing_business किस प्रकार से ये काम कर सकता है, उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें हम दो तीन चीजें जानने की कोशिश करेंगे। एक, GST क्या है, किस तरीके से काम कर रहा है और GST कौन-कौन से प्रावधान हैं, GST को क्यों लागू किया गया। और दूसरा, इसी में जानने की कोशिश करेंगे कि Ease_of_doing_business यानी कि सरकार ने जो जन विश्वास अधिनियम बनाया था, जन विश्वास अधिनियम के माध्यम से GST कैसे Ease_of_doing_business को बढ़ावा देगा। एवरीबॉडी, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे हमारे प्रधानमंत्री ने इसके बारे में पांचवी वर्षगांठ पर इसके बारे में क्या कहा था।
Ease of doing business, कारोबार में करने में सुगमता के उद्देश्य से प्रमुख कर सुधार के रूप में GST को लागू किए पांच वर्ष हो चुके हैं और इससे एक राष्ट्र एक कर का विजन भी पूरा हुआ है। यानी कि पूरे देश में एक व्यवस्था एक कर की अवधारणा लागू की गई है, जो कि हमारे प्रधानमंत्री ने इस बारे में कहा है। पूरे आपके पांच साल कंप्लीट हो चुके हैं। 2017 1 जुलाई को ये लागू हुआ था GST कर, उसके बाद पांच साल कंप्लीट हो चुके हैं, बल्कि कहा जाए कि छह साल होने वाले हैं, हो चुके हैं, वो भी हम कह सकते हैं। इसके बारे में कहा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करने की कोशिश करें कि GST क्या है। वन नेशन वन टैक्स का एक अवधारणा है, एक देश और एक राष्ट्र, यानी कि इसमें बहुत सारे टैक्सेस को मर्ज करके एक टैक्स बना दिया गया है। इसी में वैट है, इसी में सीएसटी है, इसी में एक्साइज ड्यूटी है, इसी में एंटरटेनमेंट टैक्स है, इसमें लग्जरी टैक्स है, एंट्री टैक्स है, लोकल टैक्स है, ऑक्ट्रॉय है। इन सारे करों को मिलाकर के एक कर आपका बना दिया गया है कि अब आपको अलग-अलग कर नहीं देने हैं और जो व्यवसायी है उसको अलग-अलग कर इकट्ठे भी नहीं करने हैं और ना ही सरकार को अलग-अलग कर तरीके से पे करना है, ठीक है ना, ना केंद्र के लिए ना राज्य के लिए, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, बल्कि सिंपल सा एक ही टैक्स बना दिया गया। यह एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है जिसमें अप्रत्यक्ष कर सुधार के तहत इसको लागू किया गया। देखेंगे GST एक अप्रत्यक्ष कर सुधार की प्रक्रिया है। क्या है? अप्रत्यक्ष कर सुधार की प्रक्रिया है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों का मिश्रित अप्रत्यक्ष कर है, यानी कि इसके अंतर्गत केंद्र के और राज्य के जितने भी अप्रत्यक्ष कर हैं मोस्टली सभी करों को इसमें मर्ज कर दिया गया, ठीक है ना, लगभग सभी अप्रत्यक्ष कर इसमें शामिल कर दिए गए हैं। दूसरा, इसके माध्यम से एक कंसेप्ट किया गया है कि जैसे कि पूरा देश एक है, उसी तरीके से हमारा एक देश एक कर की अवधारणा इसमें लागू की गई है। यानी कि अब पूरे भारत में और सभी राज्यों में एक जैसा कर लागू किया जाएगा, एक जैसा कर लागू किया जाएगा। वन नेशन वन टैक्स ये रहा, और एक market, one nation one tax one market, यानी कि एक देश एक कर एक बाजार। पहले क्या होता था कि इसमें बहुत सारी चीजें होती थी। अगर हम देखें कि GST को क्यों लागू किया गया था, उसी के संदर्भ में आपको मैं समझाने की कोशिश करूं तो हमारे यहां बहुत सारे राज्य हैं और हर राज्य का अपना अलग अप्रत्यक्ष कर है, केंद्र के अपने अलग अप्रत्यक्ष कर हैं।
केंद्र अपने अप्रत्यक्ष करों को जनता पर लगाता था, लोगों पर लगाता था, व्यवसायी उसको कलेक्ट करके देते थे, राज्यों के अपने अलग कर होते थे और हर राज्य का अपना अपना अलग राज्य अलग कर होता था। तो बड़ी समस्या होती थी बिजनेस करने में, लोगों को टैक्स पे करने में या बिजनेसमैन को उस टैक्स को कलेक्ट करके सरकार तक पहुंचाने में बहुत बड़ी समस्या होती थी। इसमें इतना ज्यादा उलझाव पैदा हो जाता था कि इंसान सोचिए कि अपना बिजनेस करे या टैक्स कलेक्ट करता रहे, टैक्स की अलग-अलग कैटेगरी बनाता रहे, कैसे करे। इसी वजह से ना तो सही तरीके से कर इकट्ठा हो पाता था और ना ही सही तरीके से कर सरकार तक पहुंच पाता था। इसी वजह से लोग घबराते हुए क्या करते थे, कर की चोरी करते थे, क्योंकि कौन इन सब झंझट में पालेगा, कौन इन सब चीजों को करेगा। कर चोरी भी होती थी, बिजनेसमैन परेशान भी होता था, आम आदमी भी परेशान होता था और कुल मिलाकर के बिजनेस का नुकसान होता था, सरकार का नुकसान होता था। इसीलिए एक बहुत बड़े प्रयासों के तहत एक लंबी प्रक्रिया चली है अलग-अलग सरकारों के समय में, और अल्टीमेट इस प्रक्रिया को एक सुधार के रूप में लागू किया गया और हमारे सामने GST की अवधारणा बनके तैयार हुई। अब देखें तो हम कह सकते हैं कि GST लागू करने के कारण या वह कौन सी समस्याएं थी जिसकी वजह से हमारे देश में GST को लागू किया गया। दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, आप चाहो तो इनके अपने आप सीधे-सीधे नोट्स भी बना सकते हो। अप्रत्यक्ष कर क्या है और अप्रत्यक्ष करों को भारत में किन कारणों से लागू किया गया और इसके क्या-क्या लाभ हो सकते हैं या लाभ प्राप्त हुए हैं, उस पर एक विवेचना कीजिए। तो क्वेश्चन मेंस का कैसे भी बन सकता है, GST भी बन सकता है और इसके सारे प्री और मेंस के कंसेप्ट भी क्लियर हो सकते हैं। तो कंडीशन क्या थी, अनेक प्रकार के कर थे और अलग-अलग राज्यों में करों की दरें भी अलग-अलग थी। यानी अनेक प्रकार के कर कह सकते हैं, केंद्र के अलग और राज्य के अलग, और उनमें भी अनेक प्रकार के कर हैं। और हर एक महत्वपूर्ण चीज और भी है कि एक ही कर अलग-अलग राज्यों में उसकी दर अलग-अलग है, कहीं 18% है, कहीं 10% है, कहीं 21% है, कहीं 7% है, कहीं कुछ है। इसलिए आपने देखा होगा पहले के समय में अलग-अलग राज्यों में वस्तुओं की कीमतें भी अलग-अलग होती थी, और जब कर की दर अलग-अलग होती है तो आस पड़ोस के राज्यों से स्मगलिंग और चोरी सामान की शुरू हो जाती है, क्योंकि हर व्यक्ति दो पैसे बचाना चाहता है। जैसे आज की डेट में हम देखा जाए तो हरियाणा, दिल्ली, कुछ चीजें हरियाणा में सस्ती हैं, कुछ चीजें दिल्ली में सस्ती हैं। तो लोग हरियाणा के लोग कुछ वस्तुओं को खरीदने के लिए दिल्ली चले जाते हैं, अपने राज्य का नुकसान करते हैं। कुछ चीजें दिल्ली के लोग खरीदने के लिए हरियाणा चले जाते हैं, यूपी के लोग हरियाणा चले जाते हैं, वहां से सामान खरीद के ले आते हैं क्योंकि वहां सस्ता मिलता है, स्मगलिंग करते हैं। तो इससे कुल मिलाकर के सभी चीजों का नुकसान होता था, आज भी होता है, पहले भी होता था।
कुछ कर एकत्रीकरण की समस्या, कौन करेगा कर एकत्र, केंद्र करेगा या राज्य करेगा, केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कैसे करेंगे, किस तरीके से करेंगे, उनका बंटवारा कैसे होगा, यह समस्या। करों की जटिलता बहुत ज्यादा थी कि भाई कर का एक पूरा फाइल मेंटेनेंस कैसे किया जाए, टैक्स का फाइल कैसे किया जाए, वैट देना है कि सैनवैट देना है कि क्या देना है, किस तरीके से देना है, मनोरंजन कर अलग वसूलना है, क्या क्या चीजों की क्या क्या लिस्ट आप तैयार करेंगे। इसी वजह से लोग बताते ही नहीं थे कौन सा आ रहा है, कितना आ रहा है। वो क्या करते थे, कर की चोरी करने लगे। और जब कर की चोरी होती है तो आप अच्छे से जानते हैं सरकार को भी नुकसान होता है और आम जनता को भी। आम जनता तो कर दे रही है लेकिन सरकार तक पहुंच नहीं रहा, या आम जनता भी कर नहीं दे रही है, वो भी कहती है कि भाई हमको ऐसे ही दे दो। अब बताइए, तो ऐसे में बिजनेसमैन को क्या फायदा है, सरकार को क्या फायदा है, राज्यों को या केंद्र को क्या फायदा है, आम जनता को क्या फायदा है? कुल मिलाकर के कंडीशन ये होती थी कि व्यापारी और व्यवसायियों का शोषण होता था और इंस्पेक्टर राज था, यानी कि जो टैक्स इंस्पेक्टर हुआ करते थे वो इन सब चीजों का फायदा उठाते थे, बिजनेसमैन का, आम जनता की इस तरह की गतिविधियों का। वो जाकर के उनको धमकाते थे, डराते थे और उनसे पैसा वसूल करना, भ्रष्टाचार, तमाम तरह की चीजें। इंसान करे तो करेगा, बिजनेस करे या इनको रिश्वत दे या अकाउंट मेंटेन करे, क्या करे, कैसे करेगा? और इसकी एक समस्या और थी, केंद्र और राज्यों में आपसी तालमेल का भी अभाव था। जब दोनों के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं होगा, प्रॉपर कोऑपरेशन नहीं होगा, तो फिर कोई भी प्रणाली लागू नहीं हो सकती। यह बहुत बड़ी समस्या थी। इसी को दृष्टिकोण में रखते हुए इसको वर्ष 2016 में 101वां संविधान संशोधन अधिनियम के तौर पर पारित किया संसद ने और 1 जुलाई 2017 से इसे लागू किया। और ये बाकी अन्य चीजें तो आपको पता ही है कि इसमें जो एक होता है केंद्र का कर होता है, अब इसमें क्या कर दिया, पूरे देश में एक जैसा कर लागू कर दिया। एक हो गया राज्य का कर और एक हो गया आपका कहा जाए आईजीएसटी, यानी कि सीजीएसटी, एसजीएसटी और एक हो गया आईजीएसटी, केंद्र और राज्य दोनों का इंटीग्रेटेड। तीन तरह के कर होते हैं। कुल मिलाकर के इसको हमने विभिन्न प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए इसे लागू किया था। ये समस्याएं थी, इन समस्याओं के समाधान की वजह से इसको हमने लागू किया। It is okay. ये एक बहुत बड़ी चीज थी।
इस तरीके से हमने GST को लागू किया। इसका पर्पस क्या था? इसका पर्पस ये था कि हम भारत में बिजनेस को, व्यापार को, व्यापारिक गतिविधियों को आसान करना चाहते थे। हम चाहते थे कि सरकार का जो नुकसान होता है वो ना हो, हम चाहते थे कि जो व्यापारियों का शोषण होता है वो ना हो, कर की चोरी होती थी वो ना हो, और सब कुछ अच्छा चले और आर्थिक गतिविधियां जो हैं बढ़ें, लोगों को रोजगार मिले, काम बढ़े और सरकार की इनकम भी बढ़े, यानी कुल मिलाकर के व्यापार अच्छा हो, भारत आर्थिक रूप से सशक्त हो, भारत आर्थिक दृष्टिकोण से आगे बढ़ता रहे, एक विकसित देश के तौर पर खड़ा हो जाए। और उसके लिए बहुत जरूरी है कि कर प्रणाली में सुधार किया जाए, और वो हमने किया। एवरीबॉडी it is clear? इस तरीके से आराम से सारी चीजों को पढ़िए और ध्यान रखिएगा दोस्तों कि मैं सारी चीजों को करने के बाद में चैप्टर वाइज उनको एक पॉइंट फॉर्म में आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जिससे कि चीजें आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाए। ये केवल क्रक्स नहीं है, आपको क्रक्स के साथ साथ सारी चीजें आपको साथ के साथ मिल रही हैं। अब आप समझ सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है। अगर आप लोगों ने इन क्लासेस को सारे ढंग से कवर कर लिया, इनके नोट्स आपने बना लिए, और मैं इसकी पीपीटी पीडीएफ जो है मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर करता ही हूं, अगर वहां से लेकर के आप नोट्स बनाते चले गए तो मैं समझता हूं कि आपका जो दिमाग का जो मेंटल लेवल है, जो आपकी सोच है, इतनी विस्तारित हो जाएगी कि आप एक UPSC के उस लेवल के एस्पिरेंट बन जाएंगे जहां से सिलेक्शन तय होता है। वरना आधे अधूरे तरीके से तैयारी करने वाले तो बहुत सारे मित्र हैं आपके साथ में, जो एक दूसरे से चैट करते रहते हैं, बहन जी कैसे हो, भाता जी भैया जी कैसे हो, फलाना कैसे हो, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि अगर उन लोगों ने भी थोड़ा ध्यान से सुन लिया तो उनका भी भला हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा, जो इस तरह की जो चैट वैट करते हैं ना बेटा, ये बड़े शातिर लोग होते हैं। आपको चैट में और इधर उधर की बातों में उलझाए रहेंगे और ये लोग चुपचाप जाकर के पढ़ाई करते हैं, चुपचाप जाकर के। हमारे साथ में एक इस तरह के मित्र थे, आरपी सिंह, रुद्र प्रताप सिंह, आईपीएस बने, एक बार नहीं दो दो बार आईपीएस बने। दिन भर आपको घूमना था, दिन भर लफंगेगिरी करना था, दिन भर इधर उधर मटरगश्ती करनी थी, मोटरसाइकिल से दिन भर इधर उधर करना। हम लोग सीरियस होकर पढ़ते थे, सिलेक्शन उनका हो गया। कब पढ़ते थे पता ही नहीं चला, कैसे पढ़ते थे पता ही नहीं चला। और एक बार नहीं दो दो बार, एक बार तुक्के में हो सकता है लेकिन दो दो बार। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, जो जितने लोग हैं ना वो ढंग से कर लीजिए, काम की चीज है, उसको नोट्स बना लीजिए, आपके एग्जाम में काम आएगी। ठीक। और बाकी हम लोगों के साथ जुड़ने के लिए आपके पास एक बेहतरीन मौका है, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर आप लोग चाहें तो आप लोगों के लिए इससे बढ़िया मैं एक ऑप्शन नहीं दे सकता, बता सकता कि आप लोग चाहें तो 9 फरवरी से हमारा जो नया बैच शुरू हो रहा है मॉर्निंग में सुबह 8 बजे, आप चाहते हैं कि मेरे साथ, मेरी टीम के साथ आप लोग आगे बढ़े, तो डेफिनेट मैं चाहूंगा कि आप लोग G S P two I foundation batch prelims to interview इस बैच को जरूर ज्वाइन करें। और ये हिंदी बैच है आप लोगों का, आप लोगों के लिए है, ध्यान रखना। 9 फरवरी से बैच स्टार्ट हो रहा है पॉलिटी के साथ में, इस बैच को जरूर ज्वाइन करिए, हमारे साथ जुड़िए। इसमें आप लोगों को जो सारी चीजें मिलेंगी ना दोस्तों, वो देखिए प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से कंप्लीट कोर्स मिलेगा। बात बात सेल आउट करने की नहीं है कि आपको हम बता रहे हैं कुछ क्या रहे हैं, हमारा पर्पज ये है कि हम इसमें कैसे आपके साथ तैयारी करवाएंगे। पहले आप लोगों का पूरा फाउंडेशन बैच सिस्टमेटिक तरीके से टाइमली कंप्लीट करेंगे विद इन टाइम, फिर उसके बाद में आपके लिए प्री के लिए अलग से, मेंस के लिए अलग से और इंटरव्यू के लिए अलग से सेशन चलेंगे चार चार पांच पांच महीने के। तो ये कोर्स एक साल के लिए नहीं है, 2 साल के लिए कोर्स है। दूसरी बात, इसमें आपको एक पर्सनल मेंटर्स दिए जाएंगे जो आपके विभिन्न प्रकार के डाउट्स को क्लियर करेंगे, आपके डाउट्स को क्लियर करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। पर्सनल मिलेंगे, जब चाहे तब कॉल कर सकते हैं। आपको इसमें आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कराई जाएगी डेली बेसिस पर। क्लास लेने के बाद हम तुरंत जो टॉपिक पढ़ाते हैं उसमें आपको क्वेश्चन भी दिए जाते हैं, आप लिखिए, प्रैक्टिस करके दिखाइए। दूसरा, इसमें आपको वीकली टेस्ट सीरीज दी जाती है। वीकली टेस्ट होता है, जितना हम एक सप्ताह में पढ़ चुके हैं उतना आपका टेस्ट भी होता है। करंट अफेयर की अलग क्लास होती है, सी सेट की अलग क्लास होती है, जीएस की अलग क्लास होती है, इंग्लिश की अलग क्लास होती है। सारी चीजें आप लोगों को कराई जा रही हैं, सब कुछ नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, जो क्लास नोट्स हैं वो आपको दिए जाएंगे। हर चीज आपके साथ है। बस इसमें का पर्पस क्या है कि आप सिस्टमेटिक तरीके से बैठ करके तैयारी करें। और फीस मात्र तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए लगेगी, लेकिन इसके लिए आपको कोड यूज करना पड़ेगा एम के लाइव। आपको एक कोड यूज करना पड़ेगा एम के लाइव। इस कोड को आप जब यूज करते हैं तो आप ऑटोमेटिक आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा, तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे फीस हो जाएगी। और उसके बाद आप मेरे साथ अटैच हो जाएंगे, जिससे कि मेरे थ्रू आप लोग पर्सनल गाइडेंस से लेकर के हर एक चीज तक आप ले सकते हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम इसी तरीके से आपके साथ मेहनत करते रहें तो आप लोग जरूर इस बैच को ज्वाइन करिए। कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है डियर। जहां ढाई तीन लाख चार लाख रुपए फीस लगती है, तीन तीन चार चार लाख रुपए रहने खाने खर्च होते हैं, वहां पर आपको लिए कुछ भी नहीं है। घर बैठ करके उसी तरह के माहौल में आपको हम पढ़ाई करवाएंगे। और वो सारी चीजें जो एक UPSC एस्पिरेंट के लिए जरूरी है, वो सारी चीजें इसमें डिस्कस होती हैं। बाकी किसी तरह का कोई डाउट है, कोई भी चीज है, तो आप लोग मुझसे यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं।
ये मेरा कोड है, इस कोड को जरूर याद कर लीजिएगा, एम के लाइव। ये आपका टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ये मेल आईडी है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, मुझे फॉलो नहीं किया है, तो टेलीग्राम मेरे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। और ये टेलीग्राम का बार कोड है, इस पे भी आप जो ज्वाइन कर सकते हैं इसके थ्रू। तो किसी भी तरह का कोई भी डाउट होता है, you may ask. बस रा-, रात को 12 बजे से लेकर के सुबह 6 बजे तक मैं आपके डाउट के क्वेश्चंस के जो डाउट हैं उनका जवाब नहीं दे पाता, बाकी तो जनरली मैं देता ही हूँ। और सभी लोग, बहुत सारे लोग आप में से जुड़े हुए भी हैं, बहुत सारे आप में से सोचिएगा आपके पेड बैच में पढ़ चुके हैं और वो जानते हैं कि हम किस तरीके से आप लोगों की क्लास करवा रहे हैं, किस तरीके से हम कर रहे हैं, आपके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, ठीक है ना। अब आते हैं इसके आगे कि GST लागू हो गया और Ease_of_doing_business के संदर्भ में GST का अब तक का प्रदर्शन क्या रहा है, क्या जिन उद्देश्यों को लेकर के हम चले हैं उसकी परफॉर्मेंस क्या रही है GST. तो GST लागू होने से देश में आर्थिक अवरोध कम हुआ है, यानी कि जो आर्थिक विकास हो रहा था, जिस विकास को रोकने में कई सारी चीजें आती थी, बीच में बाधाएं आती थी, वो अवरोध कम हो गए। एक समेकित अर्थव्यवस्था विकसित हुई है। समेकित यानी कि सब कुछ समेटते हुए, क्योंकि सारे कर जब एक जैसे हो गए तो सारे राज्य एक जैसे कंडीशन में आ गए, तो सभी राज्यों में एक कर लागू हो गया, एक जैसा कर लागू हो गया, एक जैसी व्यवस्था लागू हो गई, तो पूरी अर्थव्यवस्था एक हो गई। That is the समेकित इंक्लूसिव इकोनॉमी, ठीक है ना। और इससे और नए रास्ते खुले और मूल्यों पर पड़ने वाले प्रभाव, तीव्र प्रभाव, वो भी कम हुए। यानी इसकी वजह से क्या होता था कि अलग अलग प्रकार के जो टैक्स होते थे उससे आम जनता की वस्तुओं पर बड़ा भारी प्रभाव पड़ता था। अब क्या हो गया, वो प्रभाव कम हो गए। क्यों? क्योंकि कर की दर लगभग एक जैसी हो गई है। अब वस्तुओं की कीमतें जो है ऊपर नीचे नहीं है, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग कीमतें नहीं है। इससे आम आदमी को भी फायदा है, उसकी डिमांड बढ़ी है, बिजनेस बढ़ा है लोगों का, और उत्पादन बढ़ा है, रोजगार बढ़ा है, ठीक है ना। इसने कारोबार को सरल बनाने और स्पर्धा की भावना विकसित करने में बड़ी भूमिका निभाई है, जिसके फायदे हुए हैं अब तक के, यानी कंपटीशन बढ़ाया है, चीजों को आसान किया है, ठीक है ना। पिछले 6 वर्षों में GST का कर संग्रह सोचिएगा 67 लाख रुपए। पहले साल जब लॉन्च किया गया था उस समय इसका जो टैक्स कलेक्शन था वो 67 लाख रुपए था, वो बढ़ करके सोचिए कितना हो गया, 1.5 करोड़ रुपए, बढ़कर 1.5 करोड़ हो गया, 1.4 करोड़। अप्रैल 2022 में इसका जो कर संग्रह 1,87,000 करोड़ रुपए पहुंच गया। और सोचिए इतना कर एकत्र हुआ 1,87,000 करोड़ अप्रैल 2023 में, एक महीने का।
एक महीने का है एक लाख सतासी हजार करोड़, ठीक है ना। और नवंबर 2023 में एक लाख सड़सठ हजार नौ सौ उनतीस करोड़ रुपए रहा एक एक महीने का। इतना ज्यादा परफॉर्मेंस, इतना ज्यादा टैक्स कलेक्शन हुआ है जो पहले इतना नहीं होता था। इसने सभी प्रकार के कारोबारों पर सकारात्मक प्रभाव दिखाई दिया है। इसने एमएसएमई को सर्वाधिक लाभ प्राप्त हुआ है इसकी वजह से, जिसमें एमएसएमई यानी कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रम को इसका सबसे ज्यादा बेनिफिट मिला है, सबसे ज्यादा बेनिफिट। और लगभग एमएसएमई के क्षेत्र में काम करने वाले 88% प्रतिनिधियों ने वस्तु एवं सेवाओं के लागत को कम होने के तथ्य को स्वीकार किया है कि GST लागू होने से वस्तुओं की कीमतें कम हुई हैं। लगभग 88% सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उपक्रम के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन्होंने इस बात को माना कि हाँ, पहले से वस्तुओं की कीमतें कम हुई है, वो भी GST की वजह से, ये माना है। तो ये इसका परफॉर्मेंस रहा है तब तक का, ठीक है ना। अब इसके क्या-क्या लाभ रहे हैं देखिए, अन्य लाभ क्या-क्या हैं इसकी वजह से। अन्य लाभ को देखेंगे, GST ने प्रक्रिया को कम सरल किया है, कम किया है, यानी कि अब जो लंबा प्रोसेस होता था उस प्रोसेस को छोटा कर दिया, ठीक है ना। राज्यों में वस्तुओं के मुक्त प्रवाह को सुनिश्चित किया। पहले क्या होता था कि लिमिटेड वस्तुएं जाती थी, कहीं किसी राज्य में कम होता, टैक्स कम होता था, कहीं ज्यादा होता था, बड़े रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए थे अलग-अलग राज्यों में। इसने क्या किया है, विभिन्न राज्यों में वस्तुओं को फ्री फ्लो किया है, यानी खूब बड़े स्तर पर वस्तुओं को आने जाने की परमिशन दी है। इससे क्या है, बिजनेस बढ़ा। इसने प्रक्रिया को सरल किया, इसने बिजनेस को बढ़ाया, उत्पादन को बढ़ाया, सप्लाई को बढ़ाया, तो इसने वस्तुओं के प्रवाह को सुनिश्चित किया और करों की दरों और कानून को सुसंगत बनाया, यानी कर की दर और कानून दोनों को एडजस्ट किया, उन दोनों को आपस में समायोजित किया। इनके बीच में जो डिफरेंस होते थे, बड़ी परेशानी होती थी कानून को लेकर के और करों की दरों को लेकर के, लोग बड़े परेशान रहते थे। तो कुल मिलाकर के इसने लोगों को सरलीकृत किया है, सरलीकृत। इसने प्रक्रिया को कहा जाए कि कम किया है, यानी लोगों की परेशानी कम की है, लोगों की परेशानी को कम किया है। इसने प्रक्रिया को सरल बनाया और वस्तुओं के व्यापार को, व्यापार एवं उत्पादन को बढ़ावा दिया है। व्यापार एवं उत्पादन को इसने क्या किया, बढ़ावा दिया, ठीक है ना। कुल मिलाकर कह सकते हैं कि इसने राज्यों और केंद्रों में आपसी तालमेल को बेहतर बनाने में भूमिका निभाई है इसकी वजह से। क्यों? क्योंकि अब कर और केंद्र के और राज्य के सब बराबर हो गए। जितना भी आप GST देते हैं उसका आधा केंद्र का होता है, आधा राज्य का होता है।
अगर आप 18% देते हैं, 100 रुपए का 18% देते हैं, तो उसमें 9% केंद्र का होता है, 9% राज्य का होता है। आराम से एक सिंपल प्रक्रिया होगी, दोनों का कोऑर्डिनेशन बन गया, दोनों ने अच्छे तरीके से काम किया, लोगों को भी परेशानी नहीं, बिजनेसमैन को भी परेशानी नहीं, सरकार को भी परेशानी नहीं, यानी तीनों को इसमें कोई परेशानी नहीं है। और परेशानी नहीं है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ही है कि बिजनेस की जो प्रोसेस है, जो सिस्टम है, जो प्रक्रिया है, वो आसान हो गई है। वो क्या हो गई? आसान हो गई। यही है, इसी को कहते हैं व्यापार की सुगमता, ठीक है ना, उसको हम व्यापार की सुगमता कहते हैं। यही तो चाहिए था हमको। GST ने बिजनेस को आसान कर दिया, यही है। अब हम कह सकते हैं सारी चीजों को कि Ease_of_doing_business में इसने कैसे सहायता की है। वहां से तो की की है, इसके अलावा कुछ अन्य चीजें भी हैं। ये रही, किसने व्यापार चक्र के सभी बिंदुओं को सरलीकृत कर दिया, जैसे GST का पंजीकरण। अब कोई भी छोटा मोटा दुकानदार भी पंजीकरण करा रहा है, अगर वो टैक्स के दायरे में आ रहा है तो टैक्स दे रहा है, नहीं आ रहा है तो नहीं दे रहा है। आवेदन करना आसान हो गया, रिटर्न दाखिल करना आसान हो गया, रिफंड के लिए आवेदन करना भी आसान हो गया, ठीक है ना। ईबे बिल जो ऑनलाइन बिल होता है वो भी हो गया, ई इनवॉइस आपकी इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस बन गई, ठीक। नोटिस का जवाब, अगर कोई नोटिस आया तो उसका जवाब भी यहां से दिया जा सकता है ऑनलाइन ही। अपील दायर करना, ठीक है ना। और निर्यातकों को सुविधा, जो निर्यात करना चाहते हैं उनको भी इससे चीज से क्या हो गई, आसानी हो गई। यानी कि सभी कार्य इसकी GST की वजह से क्या हो गए, ऑनलाइन हो गए सब कुछ। तो उसने सारी की सारी प्रक्रिया को, व्यापार चक्र की प्रक्रिया को इतना आसान बना दिया कि हर कोई व्यक्ति भी बिजनेस कर सकता है, उसको भी कोई परेशानी नहीं है। और अल्टीमेट हमारा गोल क्या है, व्यापार को आसान बनाना है, जिससे कि हमारा देश आर्थिक रूप से तरक्की कर सके। यही है। इसी कारण व्यवसायियों को अधिकारियों से व्यक्तिगत संबंध रखने का झंझट खत्म हो गया। पहले क्या था कि अधिकारियों से मिलना पड़ता था, जुलना पड़ता था, सारी चीजें करनी पड़ती थी, उनको मनाना पड़ता था, उनको गिफ्ट देने पड़ते थे कि भाई कुछ ले दे के सेटल करवा दीजिए। अब कुछ नहीं, ऑनलाइन है, झंझट खत्म। बोले होगा अधिकारी अपने लिए, हम तो टैक्स दे रहे हैं ना ईमानदारी से, क्या प्रॉब्लम है। अर्थात इसने कारोबार को सुगम बना दिया। यही है GST का Ease_of_doing_business में सहायक का रोल, सहायक की भूमिका, कि GST ने व्यापार को सरल बनाने में किस प्रकार अपनी भूमिका निभाई है या किस प्रकार अपनी भूमिका निभा रहा है। अब बताइए, इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं कि नहीं कर सकते?
जैसे मैं क्वेश्चन के बारे में बात करूं तो ये देखिएगा, क्वेश्चन है आपका मुख्य परीक्षा का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा ये यहां पर कि GST और Ease_of_doing_business के बीच अंतर संबंधों को स्पष्ट कीजिए कि दोनों के बीच में क्या अंतर संबंध है, आपस में क्या रिलेशन है, और साथ ही बताइए कि GST किस प्रकार व्यापार को सुगम बनाने में अपनी भूमिका निभा रहा है। अब बताइए, क्वेश्चन भी सॉल्व, टॉपिक भी क्लियर, सारी चीजें। GST और Ease_of_doing_business के बीच में संबंध क्या है और यह किस प्रकार से व्यापार को सुगम बना रहा है, अब आप बता दीजिए। मेरे पढ़ाने का फायदा तब है जब इस क्वेश्चन को आराम से आप लिख सकें। अगर लिख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं मेरे उद्देश्य को, तो क्लियर हो रहा है, यानी मेरा जो उद्देश्य है, StudyIQ का जो उद्देश्य है वो क्लियर हो रहा है। मैं चाहता हूं कि हम पूरे एक साल की मैगजीन, क्या मतलब कंटिन्यू मैगजीन कवर करेंगे, कुरुक्षेत्र भी कवर करेंगे, और हो सकता है तो और इंपॉर्टेंट मैगजीन भी हम लोग कवर करें, अगर आप लोग प्रॉपर तरीके से कोऑपरेट करेंगे। उसके लिए आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोगों को सबसे पहले तो क्लास को लाइक करना पड़ेगा, ठीक है ना, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, साथ के साथ इस क्लास के लिंक को आप आपको अपने सभी दोस्तों तक इसको शेयर करना पड़ेगा। अगर आप ये लोग करते रहेंगे तो ध्यान रखिएगा, हमने अभी योजना शुरू की है, उसके बाद कुरुक्षेत्र शुरू करेंगे, और ये मंथली दोनों मैगजीन आपकी इसी तरीके से चैप्टर वाइज डिस्कस होती चली जाएंगी, प्री मेंस के क्वेश्चंस तैयार होते चले जाएंगे। और अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो हो सकता है कि मैं आपके लिए एक और सरप्राइज देने के लिए तैयार रहूं, वो भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको मेरा सपोर्ट करना पड़ेगा। और आप में से जो तैयारी कर रहे हैं, जो चाहते हैं रियली में कि StudyIQ का कोर्स परचेज करें, हमारे साथ बैठ के तैयारी करें, तो एम के लाइव कोड लगा करके उसको यूज करना मत भूलिएगा। अदरवाइज आपका सहयोग सब कुछ डिपेंड करेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों का क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? GST और Ease_of_doing_business के बीच में संबंध और किस प्रकार से व्यापार को सरल बनाने में किस प्रकार ये भूमिका निभा रहा है। अब यहां पर देखिएगा, प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न भी देखिएगा क्या बन सकता है। GST ने व्यापार सरलीकरण की दिशा में निम्न में से कौन सी समस्याओं का समाधान किया है? कर एकत्रीकरण की समस्या का समाधान, करों की जटिलता का समाधान, करों की चोरी का समाधान, रिटर्न दाखिल करने की समस्या का समाधान, रिफंड के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया का समाधान और नोटिस का जवाब देने की प्रक्रिया का समाधान। बताइए, सही कूट का चयन कीजिए, केवल एक, दो और चार, एक, तीन और छह, दो और तीन, उपरोक्त सभी। इसका आंसर आप लोग इस क्लास को पढ़ने के बाद आराम से दे सकते हैं। प्री और मेंस दोनों क्वेश्चन आप कर सकते हैं। मेरा उद्देश्य यही है कि आप इन सारी चीजों को ढंग से कर लें और आंसर मैं नहीं दूंगा, इसका तो नहीं दूंगा। मैं चाहता हूं कि आप पढ़ें, सुनें, उसके बाद खुद आंसर दें कि हाँ सही आंसर क्या है।
मैं चाहता हूं, और लगे तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आकर के आपस में डिस्कस कर सकते हैं इस, इसके आंसर को लेकर के। डिबेट करिए, जानिए, पढ़िए, पूछिए। यही है मेरी आज की क्लास का कंसेप्ट। ओके, बाकी कोई भी डिस्कशन हो, कोई भी पॉइंट लेकर के डाउट हो, कोई भी चीज हो, तो आप लोग मुझसे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मेल आईडी को मुझे मेल कर सकते हैं और ये बारकोड के थ्रू मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कोर्स परचेज करते हैं और चाहते हैं कि रियली में एक सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, आधे अधूरे तरीके से नहीं, तो आप प्लीज़ इसको ज्वाइन करिए और इस कोड को लगा करके मेरे साथ जुड़ जाइए। मैं गारंटी दे रहा हूं कि आप लोगों के साथ हम वही मेहनत करेंगे जो हम लोगों ने अपने लिए की थी, उससे भी कहीं ज़्यादा, जिससे कि आप लोगों को के सफलता मिले और हम ये समझें कि वो सफलता आपकी नहीं बल्कि हमारी है। क्योंकि हमारी नॉलेज जब आपके माध्यम से UPSC में रिफ्लेक्ट होगी तो बेशक मेहनत और शरीर दिमाग आपका होगा, लेकिन अंदर की जो नॉलेज है वो कहीं ना कहीं हमारी होगी, तो वो हम मानेंगे कि वो सफलता हमारी है। तो इसीलिए कहा जाता है आपकी सफलता ही हमारी सफलता है। ठीक है ना? Thank you very much. मिलते हैं फिर आप लोगों से।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.